Hello ji, आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं एक मूडी टाइप की colour grading एंड ये जो colour grading हम करेंगे बहुत ही ज़्यादा आसान होने वाली है। अगर आप एक बिगिनर एडिटर हो तब भी आप ये वाली colour grading को बहुत ही ज़्यादा आसानी से कर पाओगे। So without wasting any more time let's start the video. सबसे पहले आपको अपनी फ़ोटो को Lightroom में ओपन करना है एंड उसकी आपको लाइटिंग को एडजस्ट करना है।
सो हाईलाइट को आपको थोड़ा सा कम कर देना है, then फिर शेडोज़ को आपको थोड़ा सा बढ़ा देना है, वाइट्स को भी आपको थोड़ा सा बढ़ा देना है एंड ब्लैक्स को आपको थोड़ा सा कम कर देना है। लाइटिंग को सेट करने के बाद आपको जाना है कलर वाले टैब में, then फिर मिक्स वाले ऑप्शन में।
मिक्स वाले टैब में आपको रेड और ऑरेंज कलर को छोड़ के बाकी सभी कलर्स की जो सैचुरेशन होगी ना उनको बिल्कुल कम कर देना है।
सो येलो की सैचुरेशन बिल्कुल डाउन, ग्रीन की भी, सियान की भी, ब्लू की भी, पर्पल की भी और मजेंटा कलर की भी। सो हमने सभी कलर्स की सैचुरेशन को डाउन कर दिया है रेड और ऑरेंज को छोड़कर। अब आपको जाना है ऑरेंज कलर पे। ऑरेंज कलर का आपको ल्यूमिनेंस बढ़ा देना है एंड आपको ये अपने फेस की ब्राइटनेस के अकॉर्डिंग ही इसको बढ़ाना है। सो इतना सही है एंड थोड़ी सी आपको इसके सैचुरेशन को डाउन कर देना है एंड ऑल्सो आपको रेड की भी ल्यूमिनेंस को थोड़ा सा बढ़ा देना है। सो ऐसे एंड फिर आपको यहाँ से कर देना है इसको डन। फिर आपको जाना है colour grading वाले ऑप्शन में, then आपके पास यहाँ पे शेडोज़ का ऑप्शन होगा पहले ही, बट आपको मिड टोन सेलेक्ट करना है। मिड टोन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है, then saturation को बढ़ा देना है एंड फिर आपको यहाँ पे थोड़ा सियान कलर आपको यहाँ पे चूज़ करना है एंड फिर सबसे नीचे आपको यहाँ पे बैलेंस का ऑप्शन मिलता है। सो बैलेंस को आपको बढ़ा देना है एंड कुछ इतना इसको रखना है और ल्यूमिनेंस को आपको थोड़ा सा डाउन कर देना है इसकी, और ब्लेंडिंग आप इतनी ही रहने दो। सो मिड टोन से ही आपको इसमें चेंज करनी है एंड फिर इसको आपको कर देना है डन। अब इसको डन करने के बाद आपको जाना है लाइट वाले ऑप्शन में, then फिर कर्व्स में। सो कर्व्स में आपको सबसे पहले ब्लू सेलेक्ट कर लेना है। ब्लू के आप यहाँ पे एक पॉइंट बना के इसको थोड़ा सा आपकी तरफ ले जाए एंड एक पॉइंट नीचे एंड इसको ऐसे। सो सभी ग्रीन में भी आपको इसे ऐसे ही करना है। सो हमें मजेंटा कलर थोड़ा ज़्यादा चाहिए तो मैं मजेंटा थोड़ा डाउन कर देता हूँ एंड फिर रेड पे भी आपको बिल्कुल ऐसे ही करना है। सो लाइक आपको ऐसे कर देना है। सब आप देख सकते हो कि जो आपकी फ़ोटो की जो टोन है वो सियान टोन बन चुकी है, बट हमें इसमें सियान नहीं चाहिए, हमें इसमें थोड़ी सी गोल्डन टोन चाहिए।
सो ये सभी एडजस्टमेंट के बाद आपने अपनी फ़ोटो को कर लेना है सेव एंड सेव की फ़ोटो को आपको दोबारा से Lightroom में ओपन करना है।
दोबारा से हमने वही फ़ोटो को ओपन कर लिया। अब आपको इसमें एक रेडियल ग्रेडियंट क्रिएट करना है। सो मैं यहाँ से रेडियल ग्रेडियंट क्रिएट कर लेता हूँ एंड इसकी पोजीशन हम इस तरफ रखेंगे। मैं इसको थोड़ा सा रोटेट कर लेता हूँ एंड इसको थोड़ा ऐसे करके ना ये लाइक ऐसे इसको कर देना। आपने कुछ पोजीशन आपको इस तरह इसकी रखनी है एंड इसका जो फीदर होगा आपको फुल हंड्रेड परसेंट रखना है एंड फिर आपको जाना है लाइटिंग वाले ऑप्शन पे, एक्सपोजर थोड़ा सा आपको बढ़ा देना है, फिर कलर वाले में टेम्परेचर आपको फुल कर देना है, then tint को भी आप थोड़ा सा बढ़ा दो मैं इसकी पोजीशन थोड़ी सी और बढ़ा देता हूँ। एंड इसमें मैं एक कलर ऐड करूँगा येलो वाला, सो मैं यहाँ से पूरा इसको ऐड कर लूँगा। एंड थोड़ा सा ह्यू मैं इसका थोड़ा सा कम कर दूँगा ऐसे। सो ये आपने रेडियल ग्रेडियंट की सेटिंग रखनी है। एंड फिर आपको यहाँ से प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करके एक लीनियर ग्रेडियंट चूज़ करना है एंड इसको कुछ ऐसे प्लेस करना है। एंड ये आपको इसका एक्सपोजर थोड़ा सा डाउन करना है। फिर आपको कलर वाले में जाना है एंड इसमें कलर टेम्परेचर आपको थोड़ा सा बढ़ा देना है अराउंड इतना। एंड इसकी क्लियरिटी को भी हम थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं। देन फिर से आपको लीनियर ग्रेडियंट चूज़ करना है एंड अब की बार आपकी पोजीशन इस तरफ से होनी चाहिए ऐसे। एंड अब इसके साथ एक्सपोजर आपको डाउन कर देना है। देन फिर क्लियरिटी को आप ऐड करो, फिर आप टेम्परेचर इसका बढ़ा दो अराउंड ऐसे। थोड़ा सा मैं इसको आगे कर देता हूँ एंड डन। इस तरफ आप देख सकते हो कि इस तरफ आपके ग्रेस ही है अभी भी, तो यहाँ पे भी आप एक रेडियल ग्रेडियंट यूज़ कर सकते हो लाइक ऐसे इसको। एंड इसका सिर्फ आपको टेम्परेचर थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है और मैं इसको थोड़ा इस तरफ कर देता हूँ। एंड अब इसको आपको कर देना है डन। देन फिर आपको जाना है colour grading वाले ऑप्शन में, शेडोज़ के आपको क्लिक करना है। देन शेडोज़ को थोड़ा सा इंक्रीज़ करके यहाँ पे येलो सेलेक्ट कर लो। देन फिर आप मिड टोन सेलेक्ट करो, मिड टोन में भी आप येलो सेलेक्ट कर सकते हो ऐसे। एंड ल्यूमिनेंस को थोड़ा सा बढ़ा देना है। देन फिर हाईलाइट में भी आप सेम कलर ही सिलेक्ट करो, सैचुरेशन थोड़ी सी कम, ल्यूमिनेंस थोड़ा ज़्यादा, और शेडो का ल्यूमिनेंस हम थोड़ा सा कम कर देते हैं, अच्छे से कंट्रास्ट आ जाएगा हमारी फ़ोटो में। एंड अब हमारी ये फ़ोटो कंप्लीट colour grading हो चुकी है। So this is before and this is the after.
So guys before and after तो आपने देख ही लिया होगा। सो, पहले हमने अपनी फ़ोटो को सियान टोन में क्रिएट किया, देन उसको कन्वर्ट किया है एक गोल्डन से मूडी टोन में, एंड जो हमारा रिजल्ट है वो तो आपने देख ही लिया। सो, अगर वीडियो आज की हमारी अच्छी लगी तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी और आगे कौन सी आपको वीडियोस चाहिए, और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। एंड यार इंस्टाग्राम पे भी आप मेरे को फॉलो कर सकते हो, सो यहीं कहीं आ रहा होगा, सो इंस्टाग्राम पे भी आप मेरे को फॉलो कर लेना। एंड मैं मिलता हूँ आपसे अगले किसी कमाल की वीडियो में, तब तक के लिए बाय।